Hello everyone, UDP पे ऑलरेडी मैं दो videos बना चुका हूँ, आप मेरे प्रीवियस वीडियो चेक कर सकते हैं। जहाँ पे मैंने प्रीवियस लेक्चर छोड़ा था वहीं से अपना आज का लेक्चर स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, तो आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे UDP ऑपरेशन के बारे में, that means how exactly UDP work. ठीक है, तो देखो भाई इसमें क्या है, सबसे पहली बात है जी connectionless services. UDP connectionless protocol था, ये हमारे को पता था। कनेक्शनलेस का मतलब क्या था कि कोई रिलेशनशिप नहीं है, हर एक यूजर डेटाग्राम अलग अलग है। ठीक है, जैसे देखो सपोज करो हमारे पास ये एक सेंडर है और ये रिसीवर है। ठीक है, अब सेंडर में ये एक प्रोसेस है, रिसीवर में ये एक प्रोसेस है, जो आपस में एक्चुअली में कम्युनिकेट कर रहे हैं। अब इवन if sender वाले प्रोसेस ने 3-4 यूजर डेटाग्राम सेंड किए, user datagram 1, user datagram 2, user datagram 3 and so on, उसने 3-4 यूजर डेटाग्राम सेंड किए हैं रिसीवर प्रोसेस के पास, इनमें कोई रिलेशनशिप नहीं है। ये तो मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए लिख दिया user datagram 1 2 3, actually 1 2 3 कुछ होता ही नहीं है, मतलब all these are independent to each other, इनमें कोई रिलेशन नहीं होगा। ठीक है, ये बात हमारे को ध्यान रखनी है। मतलब इवन if एक ही सेंडर प्रोसेस से एक ही रिसीवर प्रोसेस पे मल्टीपल यूजर डेटाग्राम जा रहे हैं, फिर भी उनके बीच में कोई रिलेशन नहीं होगा, they all will be treated as independent user datagrams. ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो मैं आप पढ़ता हूँ तो लाइनें आपको समझ में आ जाएगा। ये देखो भाई क्या कह रहे हैं, as mentioned previously UDP provides a connectionless service. This means that each user datagram sent by UDP is an independent datagram. ये बात ध्यान रखनी है, all these are independent datagram. There is no relationship between different user datagram even if they are coming from same source process. ठीक है, और and going to the same destination process. ठीक है, सेम सोर्स प्रोसेस से सेम डेस्टिनेशन प्रोसेस पे जा रहे हैं, इवन if उनमें कोई रिलेशनशिप नहीं होगा। ऐसा नहीं होता ये यूजर डेटाग्राम 1 है, ये 2 है, ये 3 है एंड सो ऑन। ये बेसिक मीनिंग है कनेक्शनलेस का। ठीक है, मैं आपको वैसे भी पहले भी काफी बार बताया, कनेक्शनलेस का मतलब ये नहीं होता कि कोई कनेक्शन ओरिएंटेड का मतलब ये नहीं होता कि कोई कनेक्शन बनेगा, फिजिकल कनेक्शन जिसके थ्रू डेटा ट्रांसफर होगा एंड सो ऑन। और कनेक्शनलेस का मतलब ये नहीं होता कि कोई कनेक्शन नहीं बन रहा है एंड सो ऑन। सब मैंने प्लीज आप याद करो, मैंने आपको जो UDP पे फर्स्ट लेक्चर बनाया था मैंने वहाँ सारा डिटेल में आपको समझाया था ये सब। ठीक है, बार बार हम रिपीट नहीं करेंगे, वीडियो लंबा होगा। ठीक है जी, आगे बढ़ो। The user datagram are not numbered, ये मैंने अभी आपको बताया था। Also there is no connection establishment and no connection termination. सीधी सी बात है भाई, जब हमारे पास कोई कनेक्शन वाला चक्कर है ही नहीं तो कोई कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट, कोई कनेक्शन टर्मिनेशन, ऐसा कुछ नहीं होगा। ठीक है, okay, as in the case for TCP। ठीक है, तो यही पूरी लाइन दोबारा से पढ़ देता हूँ। As there is no connection establishment, also there is no connection establishment and no connection termination as in case for TCP। ठीक है, TCP में होता है लेकिन यहाँ से कुछ नहीं होगा। This means that for each user data, this means that each user datagram can travel on different path. अलग अलग पाथ से जा सकते हैं। तो वैसे तो TCP segment भी अलग अलग पाथ से जा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। ये सिर्फ इन्होंने वैसी लाइन मुझे लग रहा है शायद लिखी है, इसको खास मीनिंग नहीं निकलता इसका। आप क्योंकि कनेक्शन ओरिएंटेड का मतलब ये नहीं होता कि सेम पाथ ट्रेवल करेंगे, मैंने आपको बहुत बार पहले भी बताया था। ठीक है, TCP segment भी अलग अलग पाथ से जा सकती है। ऐसा नहीं होता कि सेम पाथ से जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली उनको पैक किस में होके जाना है, उसको पैक होके डेटाग्राम में जाना है, और डेटाग्राम मतलब वही आईपी वाला पैकेट। तो आईपी तो आपको पता है भाई कनेक्शन लेस है, वो तो कहीं से भी घूमता फिरता जाएगा पैकेट, सब याद आ रहा होगा आपको, मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था। आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, one of the ramification of being connectionless is that the process that uses UDP cannot send stream of data to UDP and accept UDP to and expect UDP to chop them into different related user datagram। ये मैंने आपको पहले भी काफी बार बताया था, UDP chopping नहीं कर सकता है ना, सिर्फ उतना मैसेज कर पाएगा जितना इसके यूजर डेटाग्राम में आ सकता है, है ना। I think मैंने काफी बार बताया था, आपको याद आ रहा होगा, है ना। आगे देखो उन्होंने लिखा हुआ है, instead each request must be small enough to fit into the user datagram, only those processes sending short messages should use UDP। ठीक है, जो सिर्फ शॉर्ट मैसेज कर रहे हैं वो UDP use करते हैं। ठीक है जी, आगे देखो फ्लो एंड एरर कंट्रोल, मैंने आपको वैसे बताया था, इसमें कोई फ्लो कंट्रोल नहीं है, कोई एरर कंट्रोल तो लिमिटेड है, है ना, क्योंकि इसमें हम चेकसम यूज करते हैं और वो ऑप्शनल होता है। फ्लो कंट्रोल का इसमें कोई चक्कर है ही नहीं, मतलब कोई विंडो ये सब कुछ नहीं है, क्योंकि बहुत सिंपल प्रोटोकॉल है। ठीक है, देखो अब देखो मैं आपको ये लाइंस पढ़ देता हूँ, इनमें जो जो लिखा हुआ है। देखो क्या कह रहा है, UDP is very simple unreliable transport layer protocol, there is no flow control and hence no window mechanism। ठीक है, the receiver may overflow, receiver overflow हो सकता है विद इनकमिंग मैसेजेस। ठीक है, तो इसमें क्योंकि विंडो का कोई मैकेनिज्म नहीं है, फ्लो कंट्रोल है ही नहीं, तो रिसीवर में ओवरफ्लो। ठीक है, okay, there is no error control mechanism in UDP except for the checksum। Checksum के अलावा इसमें कोई एरर कंट्रोल मैकेनिज्म नहीं है। This means that the sender does not know if a message has been lost or duplicated। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सेंडर ने कोई यूजर डेटाग्राम भेजा, कोई अता पता नहीं है उसको, बीच में लॉस हो गया या वो डुप्लीकेट हो गया, कहीं कुछ नहीं ये हम पता लगा पाएंगे, क्योंकि हर एक यूजर डेटाग्राम इंडिपेंडेंट है, एक दूसरे से लिंक नहीं है। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। सेगमेंट डुप्लीकेट हो गई या मिस हो गई पता लगेगा, क्योंकि टीसीपी के पैकेट को हम लोग सेगमेंट कहते थे, आपको याद है ना, टीसीपी के पैकेट को हम लोग सेगमेंट कहते हैं। तो अगर कोई सेगमेंट लॉस हो गई या डुप्लीकेट हो गई, सब कुछ पता लगेगा आराम से, है ना। उसमें विंडो का चक्कर है, सब कुछ पता लगेगा। Flow control, error control proper होता है टीसीपी में, लेकिन यूडीपी में ऐसा कुछ नहीं है। तो यूडीपी की अगर यूजर डेटाग्राम रास्ते में लॉस हो गया, डुप्लीकेट हो गया, कुछ पता नहीं लग सकता भाई उसका क्या हुआ और क्या नहीं हुआ, हैंड्स ऑन, क्योंकि सब इंडिपेंडेंट है। ठीक है जी, कोई नंबरिंग नहीं, कुछ नहीं, तो इस वजह से। आगे देखो क्या कह रहे हैं, when the receiver detects an error through the checksum, the user datagram is silently discarded। ठीक है, तो अगर रिसीवर को पता लग गया कि इसमें कुछ एरर है, कैसे चेकसम से उसको पता लगा होगा, तो उसको साइलेंटली डिस्कार्ड कर देगा। ठीक है, okay, the lack of flow control and error control means that the process using UDP should provide these mechanisms। ये बात मैं आपको पहले काफी बार बता चुका हूँ, इसमें फ्लो कंट्रोल एरर कंट्रोल नहीं है, तो जो भी एप्लीकेशन लेयर का प्रोसेस UDP को यूज करना चाहता है उसके अंदर खुद का internal flow and error control mechanism होने चाहिए, क्योंकि इसने कुछ नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट या सब ऐसा कुछ नहीं करना। पैकेट में अगर पता लगा कि चेकसम से पता लगा कि एरर है, साइलेंटली उसको डिस्कार्ड कर देगा, इसके ऊपर आगे इसने और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो ये जो ऊपर एप्लीकेशन लेयर का प्रोसेस होगा उसको ये सब होना चाहिए, उसके अंदर flow control error control mechanism होने चाहिए। जैसे मैंने आपको एग्जांपल देके बताया भी था, TFTP trivial file transfer protocol UDP का यूज करता है, क्योंकि उसके अंदर ये सब ऑलरेडी है, ठीक है, ओके जी। उसके बाद है जी एनकैप्सुलेशन डिकैप्सुलेशन, ये I think आप समझ ही चुके होंगे, है ना। मतलब जो भी मैसेज जाता है, है ना, वो किसमें एनकैप्सुलेट होके जाएगा, यूजर डेटाग्राम किसमें पैक होके जाएगा, आईपी है, आईपी में, है ना, मतलब डेटाग्राम में पैक होके जाएगा, है ना। तो एनकैप्सुलेट भी डेटाग्राम में होगा और एनकैप्सुलेट होगा डेटाग्राम में सेंटर साइड पे, और रिसीवर साइड पे डीकैप्सुलेट होगा, ये इन्होंने लिखा हुआ है। तो send a message from one process to another, UDP protocol encapsulates and decapsulate message in an IP datagram. Simple बात है, I think पकड़ गए होगे। ऑब्वियस ही बात है भाई, ट्रांसपोर्ट लेयर का है ये प्रोटोकॉल, तोड़ के तो जाएगा नहीं कभी भी, इसका यूजर डेटाग्राम हमेशा आईपी डेटाग्राम के अंदर पैक होके जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है जी queuing. Okay, we have talked about ports without discussing the actual implementation of them. In UDP, queues are associated with ports. ये देखो भाई, ये इन्होंने थोड़ा सा बता रखा है, है ना। मतलब हर एक देखो जो भी प्रोसेस होता है ना, उसके साथ एक इनकमिंग क्यू और एक आउटगोइंग क्यू बना हुआ होता है, ठीक है। जैसे डे टाइम क्लाइंट है, ये डे टाइम सर्वर है, डे टाइम क्लाइंट के साथ एक इनकमिंग क्यू होगा और एक आउटगोइंग क्यू होगा। पोर्ट नंबर हमने इसको 52,000 दिया हुआ था। ऐसे ही जो डे टाइम सर्वर है वो आपको पता ही है, port number 13 well known port number है, उसका भी एक आउटगोइंग क्यू होगा और एक इनकमिंग क्यू होगा, ठीक है। तो इनकमिंग क्यू मतलब जो क्लाइंट प्रोसेस को मैसेजेस देगा, है ना, और आउटगोइंग क्यू मतलब जो क्लाइंट प्रोसेस जब कोई मैसेज करना चाहेगा तो वो आउटगोइंग क्यू में लग जाएगा। एंड सो ऑन, बेसिक सी बात है, I think समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है जी। अब थोड़ा सा मैं पढ़ देता हूँ लाइनें, थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। देखो, at the client side when a process starts it request port number from the operating system. मैंने आपको बताया था कि ऑपरेटिंग सिस्टम से रिक्वेस्ट करता है पोर्ट नंबर, क्योंकि इसको एफिमेरल पोर्ट नंबर मिलना है, इसलिए एफिमेरल मतलब temporary. Okay, some implementation create both incoming and outgoing queue associated with each process, ठीक है, while other implementation create only an incoming queue associated with each process, ठीक है। तो implementation की बात है, किसी जगह पे इनकमिंग और आउटगोइंग क्यू दोनों साथ साथ इकट्ठे बन जाते हैं, और किसी किसी जगह पे सिर्फ इनकमिंग क्यू बनता है, आउटगोइंग क्यू बाद में बनेगा जब जरूरत पड़ेगी तो। Okay, note that even if a process wants to communicate with multiple processes, it obtains only one port number and eventually one outgoing and one incoming queue. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई प्रोसेस मल्टीपल प्रोसेस से कम्युनिकेट कर रहा है, इवन if उसको सिर्फ एक ही पोर्ट नंबर दिया जाएगा और एक ही इनकमिंग क्यू होगा और एक ही आउटगोइंग क्यू होगा। मतलब इन the sense, ये देखो जैसे ये सर्वर है, है ना, ये जो डे टाइम सर्वर है, इसके पास एक क्लाइंट के मैसेज थोड़ी आएंगे, इसके पास तो बहुत सारे क्लाइंट्स के मैसेजेस आते रहेंगे, बट स्टिल पोर्ट नंबर इसका यही फिक्स रहेगा, इनकमिंग क्यू और आउटगोइंग क्यू एकदम फिक्स रहेगा। तो मतलब मल्टीपल क्लाइंट से मैसेज आते चले जाएंगे, जितने भी आते चले जाएंगे, जितने भी you can say multiple clients request करते चले जाएंगे, वो सारे सारे इनकमिंग क्यू में लगते चले जाएंगे, ठीक है। और जितनों को भी ये रिप्लाई करेगा वो सारे आउटगोइंग क्यू में लगते चले जाएंगे। ऐसा नहीं है कि हर एक क्लाइंट के लिए इसके पास अलग अलग इनकमिंग आउटगोइंग क्यू बनेगा, ऐसा कुछ नहीं होता, एक ही क्यू में सारे काम चलते रहते हैं। ये कह रहा है, ठीक है। दोबारा से मैं पढ़ देता हूँ। Note that even if a process wants to communicate with multiple processes, it obtain only one port number and eventually one outgoing and one incoming queue. ठीक है जी। The queues opened by the client are in most cases identified by ephemeral port number. मैंने आपको बताया था क्लाइंट को मोस्ट ऑफ the cases में ephemeral मिलता है। Of course some exceptions are there, मैंने आपको पहले बता रखी है, ठीक है जी। The queues function as long as the process is running. When the process terminates, the queues are destroyed. Obviously बात है, destroy हो जाएगा। Okay, आगे पढ़ो। The client process can send messages to the outgoing queue by using the source port number specified in the request. ठीक है, यहाँ पे ना आउटगोइंग क्यू के बारे में बात हो रही है। देखो यहाँ पे ये क्या कहना चाह रहा है, जो भी हमारे पास क्लाइंट प्रोसेस है, ठीक है, जो भी क्लाइंट प्रोसेस है, अगर वो कुछ मैसेज सेंड करना चाहता है तो वो आउटगोइंग क्यू में मैसेज को डाल देगा, ठीक है। आउटगोइंग क्यू में मैसेज को डालने के बाद UDP क्या करेगा, one by one outgoing queue से मैसेज को निकालता रहेगा, उसमें udp header लगाता रहेगा और udp header लगाने के बाद आईपी को फॉरवर्ड कर देगा और आईपी आगे पैकेट को फॉरवर्ड करेगा, जहां पे भी सर्वर के पास पैकेट जाना होगा वहां पे वो चला जाएगा, ठीक है। यही इन्होंने बस बात बोली है। दोबारा से मैं पढ़ता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। देखो इन्होंने क्या कहा है, the client process can send message to the outgoing queue by using the source port number specified in the request. UDP removes the message one by one and after adding UDP header deliver them to IP. ठीक है, एक एक करके UDP उन मैसेज को रिमूव करता रहेगा आउटगोइंग क्यू से और आईपी को डिलीवर करता चला जाएगा, ठीक है, और साथ साथ वो UDP header ऑब्वियसली लगाता चला जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद आगे बता रहे हैं कि an outgoing queue can overflow. Obvious सी बात है भाई, अगर क्लाइंट प्रोसेस बहुत ज्यादा स्पीड से काम करने लग गया, जैसे डे टाइम क्लाइंट है वो बहुत ज्यादा मैसेज करने लग गया, तो उसका आउटगोइंग क्यू भर सकता है या ओवरफ्लो कर सकता है, क्योंकि है तो ये मेमोरी ना। क्यू क्या होता है भाई, एक किस्म से बस एक स्मॉल पीस ऑफ मेमोरी आपको मिली हुई है जहाँ पे हम लोग मतलब पैकेट्स को या मैसेजेस को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है जी। तो अब ये ओवरफ्लो कर सकती है, अगर ओवरफ्लो करेगी तो ऑब्वियस सी बात है ये हमारे खुद की मशीन की प्रॉब्लम है ना, और किसी ने तो प्रॉब्लम पैदा करी नहीं है, हमारी खुद की मशीन ने प्रॉब्लम पैदा करी है। तो इस केस में operating system you can say instruction दे सकता है क्लाइंट को कि आप स्लो डाउन हो जाओ, आउटगोइंग क्यू भर रहा है, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम की जिम्मेवारी है कि आउटगोइंग क्यू ना भरे। ये बहुत अच्छा एमएसक्यू है, गेट एग्जाम में आ सकता है। जब भी आउटगोइंग क्यू भर जाएगा तो कौन हेल्प करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम हेल्प करेगा। नेटवर्किंग का यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, नेटवर्किंग यहाँ पे कुछ नहीं हेल्प करेगी, यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम हमारी हेल्प करेगा, ठीक है। तो देखो इन्होंने लिखा हुआ है, कि an outgoing queue can overflow. If this happens, the operating system can ask the client process to wait before sending any more messages। ठीक है, तो क्लाइंट प्रोसेस को वेट करना पड़ेगा, तो ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें सब हमारी हेल्प करेगा सिंक्रोनाइजेशन में। ठीक है जी, अब इनकमिंग क्यू के बारे में आपको समझा रहे हैं यहाँ पे नेक्स्ट पैराग्राफ में। देखो क्या कह रहे हैं, when a message arrive for a client, UDP check to see if an incoming queue has been created for the port number specified in the destination port number field of the user datagram। ठीक है, तो जो भी यूजर डेटाग्राम आया होगा उसमें डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर होगा, तो चेक किया जाएगा कि जो भी डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर था उस पोर्ट नंबर से एसोसिएटेड कोई हमारा इनकमिंग क्यू बना हुआ है या नहीं बना हुआ है। वो यही कह रहा है यहाँ पे, दोबारा से पढ़ लो। When a message arrives for a client, UDP checks if an incoming queue has been created for a port number specified in the destination port number field of the user datagram. If there is such a queue, UDP send the receiver user datagram to the end of the queue। ठीक है, अगर कोई ऐसा क्यू बना हुआ होगा तो उसके एंड पे जाकर के वो मैसेज को लगा देगा। ठीक है, मैसेज कर देगा। Okay, if there is no such queue, UDP discard the user datagram and ask the ICMP protocol to send port unreachable message to the server। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। पोर्ट अनरीचेबल मैसेज मैंने आपको ICMP में पढ़ाया था ना, और वहां पे मैंने आपको बताया भी था कि अगर इनकमिंग क्यू नहीं बना होगा तो उस केस में ये पोर्ट अनरीचेबल मैसेज जाता है, है ना। और वही चीज हमने यहाँ पे आपको प्रॉपर्ली दोबारा से समझा भी दी है। दोबारा से पढ़ लो। If there is no such queue, UDP discard the user datagram and ask the ICMP protocol to send port unreachable message to the server। तो ये बात इंपॉर्टेंट है भाई, अगर डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर के करस्पॉन्डिंग इनकमिंग क्यू बना ही नहीं है, समझ पा रहे हो, तो क्या होगा? हाँ सॉरी, अभी एक्चुअली ना तबीयत ठीक हुई नहीं है, थकान बहुत ज्यादा है मेरे को, तो ठीक है चलो। हाँ जी, तो अगर ऐसा कोई क्यू नहीं बना हुआ होगा तो देखो यूडीपी डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर देखेगा और उसके करस्पॉन्डिंग क्यू देखेगा। अगर क्यू बना हुआ है बहुत अच्छी बात है, क्यू नहीं तो क्यू बना हुआ होगा तो एंड ऑफ the queue में जाकर के मैसेज को लगा देगा वो। अगर बाय चांस नहीं बना हुआ तो पोर्ट अनरीचेबल मैसेज आएगा, ये इन्होंने कहा है। बस आगे पढ़ो। All the incoming messages for one particular client program, whether coming from same or different server, are sent to the same queue। ये बात मैंने आपको पहले भी अभी बताई थी, एक ही क्यू बनेगा भाई, जितने भी सर्वर से मैसेज आ रहे हैं क्लाइंट के लिए हर एक मैसेज सेम ही क्यू में लगाया जाएगा, ऐसा नहीं होगा कि अलग अलग क्यू बनाएंगे एंड सो। ठीक है, and incoming queue can overflow, obvious सी बात है, सॉरी ऑब्वियस सी बात है, इनकमिंग क्यू ओवरफ्लो हो सकता है। ठीक है, okay, if that happens, if this happens, UDP drops the user datagram and asks for port unreachable message to be sent to the server। ठीक है, तो बट वही बात है, फ्लो कंट्रोल यहाँ पे नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा कि सर्वर को अब ये नहीं पता लगेगा कि इनकमिंग क्यू बना ही नहीं था, ये इनकमिंग क्यू ओवरफ्लो हो रहा है, क्या हुआ और क्या नहीं हुआ है। बट एक बस यही बात है कि क्योंकि पैकेट डिस्कार्ड हुआ है, ओवर इनकमिंग क्यू हमारा पूरा भरा हुआ है, ओवरफ्लो हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है जो UDP होगा वो क्यू के एंड में मैसेज को तो नहीं लगा पाएगा, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसको ड्रॉप करना पड़ेगा। और मैंने आपको बहुत बार बताया जब भी पैकेट ड्रॉप होता है ICMP error message जरूर जाता है, मतलब जब भी डेटाग्राम IP datagram drop किया जाएगा हर एक केस में ICMP error message जरूर जाता है। तो वही बात यहाँ पे हो रही है कि UDP drop the user datagram and ask for a port unreachable message to be sent to the server. ठीक है, सर्वर के पास पोर्ट अनरीचेबल मैसेज चला जाएगा। अब पोर्ट अनरीचेबल मैसेज तब भी जा रहा है जब इनकमिंग क्यू बना ही नहीं है, और तब भी जा रहा है जब इनकमिंग क्यू भरा हुआ है। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ पे कोई फ्लो कंट्रोल का मैकेनिज्म नहीं है, मतलब सर्वर को ये पता नहीं लगेगा कि इनकमिंग क्यू बना ही नहीं था या इनकमिंग क्यू ओवरफ्लो हो चुका था, क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, एंड सो ऑन। ठीक है, क्योंकि अगर ये सब पता लगाने का कोई तरीका होता तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम बोल देते कि फ्लो कंट्रोल इसमें आ चुका है, बट हमने डाला ही नहीं है। प्रोटोकॉल को थोड़ा सिंपल रखने के लिए इस टाइप से सोचा गया था। ठीक है, I think clear हो गया होगा सबको। चलो जी, तो मेन बात ध्यान रखनी है, आउटगोइंग क्यू अगर भरेगा तो उस केस में ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प ली जाएगी, इनकमिंग क्यू भरेगा तो उस केस में नेटवर्किंग वाली हेल्प ली जाएगी, मतलब ICMP error message करेगा एंड सो ऑन। ऑब्वियस बात है भाई, इनकमिंग क्यू में मैसेज कहाँ से आ रहे हैं, किसी दूसरे प्रोसेस से आ रहे हैं, तो वहां पे नेटवर्किंग की हेल्प ली जाएगी। आउटगोइंग क्यू में मैसेज कहाँ से आ रहे हैं भाई, आपकी मशीन से ही आ रहे हैं, क्लाइंट ही मैसेज कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है उस केस में ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प ली जाएगी। I think clear हो गया होगा, बढ़ते हैं आगे। ठीक है जी, at server side same case बनेगा, just for the sake of completion मैं बोल रहा हूँ, फटाफट से रीड करूंगा, आप समझते चले जाना। At the server side, the mechanism for creating queues is different. In its simplest form, a server can ask for incoming and outgoing queue using a well-known port. Then it starts running. A queue remain open as long as the server is running. Obviously बात है, queue तब तक चलता रहेगा जब तक सर्वर रन कर रहा है। When a message arrives for a server, UDP checks to see if an incoming queue has been created for a port number specified in the destination port number field of the user datagram. If there is such a queue, UDP send and receive user datagram to the end of. If there is such a queue, UDP sends and receive user datagram at the end of the queue. Okay. If there is no such queue, UDP discard the user datagram and ask for ICMP protocol to send a port unreachable message to the client. Okay. All the incoming messages for a particular server, whether coming from same or different client, are sent to the same queue. आपको पता है, मैं बता चुका हूँ बहुत बारी। And incoming queue can overflow. If this happen, UDP drop the user datagram and ask for a port unreachable message to be sent to the client. Obviously बात है भाई, इनकमिंग क्यू जब भी भरेगा उस केस में पोर्ट अनरीचेबल मैसेजेस जाएंगे, चाहे सर्वर का केस हो चाहे क्लाइंट का केस हो। बट आउटगोइंग क्यू जब भरा जाएंगे उस केस में तो ऑपरेटिंग सिस्टम की हेल्प ली जाएगी। ठीक है जी। When a server wants to respond to a client, it send message to the outgoing queue using the source port number specified in the request. UDP removes the message one by one and after adding UDP header delivers them to IP. And outgoing queue An outgoing queue, okay, हाँ जी हाँ, an outgoing queue can overflow. If this happens the operating system asks server to wait before sending any more message. Obviously बात है भाई, जब आउटगोइंग क्यू भर जाएगा तो ऑपरेटिंग सिस्टम कहेगा सर्वर को कि स्लो डाउन हो जाओ, है ना, नहीं तो ओवरफ्लो हो रहा है एंड सो। I think समझ गए होंगे आप लोग। तो सर्वर में लिटिल बिट डिफरेंट सिनेरियो होता है, हम पूरा डीप में नहीं गए हैं, मैंने आपको बस बेसिक बेसिक ओवरव्यू आपको यहाँ पे दे दिया है। बट फिर भी अगर आपको डाउट है तो मैं बस इतना कह सकता हूँ, जो फर्स्ट पैराग्राफ था ना, मैंने message arrive for a server, arrive for a server मतलब पहले इनकमिंग क्यू की बात हो रही है, मतलब अगर क्लाइंट ने कोई मैसेज किया सर्वर को और सर्वर का अभी इनकमिंग क्यू बना ही नहीं है तो उस केस में वही बात है, डेस्टिनेशन अनरीचेबल मैसेज चला जाएगा, है ना, या पोर्ट अनरीचेबल मैसेज है। हाँ ये देखो सेंडर, सॉरी डेस्टिनेशन अनरीचेबल नहीं, port unreachable message to the client, ये देखो इन्होंने लिखा हुआ है ना, कि if there is no such queue then port unreachable message will be sent to the client, ठीक है। अच्छा जी, और वही बात है, फिर आगे आउटगोइंग क्यू के बारे में बता रखा है इन्होंने, है ना, हाँ जी, और ये बात भी इन्होंने बता दी कि all incoming messages for one particular server whether coming from same or different client are sent to the same queue. जैसे मैंने क्लाइंट में बताया था बिल्कुल वही कहानी यहाँ है, चाहे कितने मर्जी क्लाइंट से मैसेज आ रहे हो, सर्वर के पास जो भी इनकमिंग क्यू होगा उसी में सारे मैसेज लगाए जाएंगे। ऐसे नहीं होता कि हर एक क्लाइंट के लिए अलग अलग इनकमिंग क्यू बनाया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आगे उन्होंने ये बता रखा है कि जब सर्वर क्लाइंट को रिस्पॉन्ड करना चाहेगा, लास्ट पैराग्राफ में उन्होंने ये बताया कि when a server wants to respond to a client, तो ऑब्वियसली बात उसको आउटगोइंग क्यू में मैसेज डालने पड़ेंगे, है ना। तो अगर आउटगोइंग क्यू ओवरफ्लो हो रहा होगा तो ऑपरेटिंग सिस्टम की जिम्मेवारी है, वो सर्वर को बोलेगा स्लो डाउन हो जाओ। और अगर इनकमिंग क्यू हमारा ओवरफ्लो हो जाएगा तो फिर वो नेटवर्किंग वाली बात आ जाएगी, मतलब ICMP messages send किया जाएगा, है ना। ये देखो उन्होंने लिखा हुआ है, an incoming queue can overflow, if that happen UDP drop the user datagram and ask for port unreachable message to be sent to the client, ठीक है। पोर्ट अनरीचेबल मैसेज सेंड कर दिया जाएगा क्लाइंट को, वही बात है, नेटवर्किंग की हेल्प ली जाएगी अगर इनकमिंग क्यू भर गया, और आउटगोइंग क्यू भर गया तो फिर ऑपरेटिंग सिस्टम बोलेगा सर्वर को कि स्लो डाउन हो जाओ, एंड सो ऑन। सेम बात है एकदम, बस इसमें कुछ खास बात नहीं थी। एक्चुअली कंसेप्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, बट इन्होंने बिल्कुल सिंपलेस्ट वे में समझा दिया कि सर्वर में हम क्या क्या कैसे कैसे काम कर रहे हैं, बस that's it, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंट होता है एक्चुअली। देखो उन्होंने बोला भी था ना स्टार्टिंग में कि at the server side the mechanism for creating queues is a bit different, ठीक है। बट वही बात है, इन्होंने प्रॉपर बहुत डीप में जाकर के नहीं बताया, इन्होंने बस सिंपलेस्ट बोल दिया कि इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म। देखो in its simplest form server ask for incoming queue and outgoing queue using well known port numbers. जैसे क्लाइंट के केस में तो एफेमेरल पोर्ट नंबर से हो रहे थे ना, बट यहाँ पे वेल नोन पोर्ट नंबर से स्टार्ट होंगे। And when it start running the queue remain open as long as the server is running, ठीक है। जब तक सर्वर चलता रहेगा तब तक ये क्यूज भी ओपन अप रहेंगे, ठीक है, ओके, ठीक है। I think समझ गए होंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग यूजेस आ जाते हैं UDP के यूजेस पे। The following list some of the uses of UDP protocol. UDP is suitable for process that requires simple request response communication with the little concern of flow and error control. It is usually used for the process such as FTP that need to send bulk data. It is not usually Used for a process such as FTP that need to send bulk data. Usually use नहीं किया जाता, of course there are some exception, इसलिए मैंने आपको बताया था कि जनरली FTP के साथ TCP use होता है, ठीक है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल TCP का यूज होता है, ठीक है जी। और ये किसके लिए फायदेमंद है, ये बात इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। It is suitable for process that require simple request response communication, ठीक है। जैसे इंटरेक्टिव एप्लीकेशंस हैं उनमें बहुत ज्यादा UDP का यूज होगा, और जिसमें फ्लो कंट्रोल कंट्रोल की हमारे को टेंशन है ही नहीं, रियल टाइम डेटा में बहुत ज्यादा यूज होगा। सब बातें मैंने आपको पहले बता रखी है, ठीक है जी। आगे बढ़ो, UDP suitable for process, UDP is suitable for process with internal flow and error control mechanism. For example, TFTP, Trivial File Transfer Protocol. Process includes flow and error control. It can easily use UDP. मैं आपको बहुत बार पहले बता चुका हूँ, ठीक है जी। UDP is suitable for transport protocol for multicasting. Multicasting capability is embedded in UDP software but not in TCP software. तो ये बात इंपॉर्टेंट है भाई, ये डिफरेंस में आ सकता है। मल्टीकास्टिंग कैपेबिलिटी UDP में होती है बट TCP में नहीं होती है, तो UDP can be used for multicasting also, ठीक है जी। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, UDP is used for management process such as SMTP, Simple Network Management Protocol. तो SNMP uses UDP। और राउटिंग इंफॉर्मेशन प्रोटोकॉल RIP जो था वो भी UDP का यूज करता है, ठीक है। सिंपल बात है, जहाँ पे छोटे छोटे मैसेज करने हैं UDP is the best choice. और जहाँ पे रिलायबिलिटी की ज्यादा टेंशन नहीं है, अगर एक राउटर ने अपनी राउटिंग टेबल किसी दूसरे राउटर के साथ शेयर करनी है, RIP में हम यही सब ही करते थे, याद आ रहा होगा आप लोगों को, नहीं याद आता राउटिंग एल्गोरिथम के मेरे videos देखो, है ना। और वो पीरियोडिक अपडेट्स चलते रहते हैं, थोड़ी थोड़ी देर में मैसेज करते रहते हैं। अगर एक मैसेज ना भी पहुंचे तो कोई बवाल नहीं मच रहा भाई, दोबारा से भेज दिया जाएगा और क्या होगा, ठीक है। I think समझ पा रहे होगे आप लोग। तो वहां पे UDP का यूज होगा। बट अगर TCP use किया जाता तो फिर अगर ना पहुंचता तो फिर वहां से फिर एक रिप्लाई आता एंड सो वो बहुत टाइम वेस्ट हो जाता वहां पे। तो इतना ज्यादा रिलायबिलिटी की हमारे को जहाँ टेंशन नहीं है ना, वहां पे हम UDP का यूज करेंगे। और अगर हमारे को छोटे छोटे मैसेज करने हैं, सबसे बेस्ट है हमारे पास UDP का यूज करना। ऑनलाइन गेम खेलनी है, इंटरेक्टिव एप्लीकेशंस हैं, रियल टाइम एप्लीकेशंस है, हर जगह UDP का यूज होगा। ऐसा पॉइंट्स लिख लेना भाई, इंपॉर्टेंट है सारे, ठीक है। ऑनलाइन गेमिंग वाली बात मतलब इंटरेक्टिव एप्लीकेशंस, ठीक है, real time applications, audio video, इन सब में UDP का यूज होगा, ध्यान रखना है आपको, ठीक है जी। ओके, तो ये सब कुछ यूजेस हो गए। ओके जी, that's it. तो इन सब को आप अपना नोट डाउन कर लेना। उसके बाद आता है जी TCP। TCP के बारे में हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। ओके, एक बात और, काफी सारे स्टूडेंट्स को मुझे लग रहा है ये मेथड अच्छा नहीं लगा बुक से पढ़ने वाला, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि नोट्स बनाने में हमारे को प्रॉब्लम हो रही है। तो ठीक है, TCP को फिर हम लोग ऐसे बुक से रीड नहीं करेंगे, और TCP है भी बहुत ज्यादा लंबा, बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा उसमें, तो मैं नोट्स बना करके उसको आराम से पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। UDP छोटा सा प्रोटोकॉल था और सिंपल था, ज्यादा टफ नहीं था, बस थोड़ा सा फीलिंग देने के लिए कि बुक रीडिंग कैसे करनी है एंड सो ऑन, उसके लिए मैंने आपको UDP book में से पढ़ा दिया है। बट अब जो नेक्स्ट प्रोटोकॉल होगा TCP, उसके लिए मैं प्रॉपर नोट्स बना करके आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। Okay, thank you so much, bye bye.
हेलो एवरीवन, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ videos को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहा करो। और अगर आप मेरे को फाइनेंशियली हेल्प करना चाहते हैं तो UPI ID आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप जो अमाउंट चाहे वो डोनेट कर सकते हो। मैं आपसे कभी भी मुंह से कुछ नहीं मांगूंगा, जो आपको अच्छा लगता है आप मुझे वो डोनेट कर सकते हो। और आपको मैं बता देता हूँ, एक एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है भाई। ऑन एन एवरेज अगर मैं 1 घंटे की रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो मुझे 3 से 4 घंटे लग जाते हैं, और मैं डेली बेसिस पे आपके लिए 3 घंटे के अराउंड रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मतलब 2 से 3 लेक्चर मैं रोज डाल रहा हूँ। तो ऑन एन एवरेज मैं 12 से 13 घंटे काम कर रहा हूँ। मॉर्निंग में सुबह उठता हूँ I think 8 o'clock के अराउंड, और उसके बाद से ही मेरा पूरा दिन स्टार्ट होता है और लगभग मैं रात को 11 बजे तक काम करता हूँ। ठीक है, तो पूरा दिन मैं आप लोगों के लिए डिवोट कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लग रहा है मेरा काम तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो। ठीक है, okay, thank you so much, bye bye.